Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं हमारा rajasthan जो बुक है क्लास एट्थ की, जिसमें चैप्टर नंबर फोर हमने स्टार्ट किया था जनसंख्या। तो हमने चैप्टर जो है पढ़ लिया था थोड़ा, और उसके बाद जो है अब हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आपको देना है एक क्वेश्चन का आंसर, और जो कि इसी चैप्टर से संबंधित है। तो फटाफट से कमेंट में आंसर देना है आपको कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार rajasthan की कुल जनसंख्या कितनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लिंगानुपात, तो मैंने आपको बता दिया था इसका अर्थ कि प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या को क्या कहा जाता है, लिंगानुपात कहा जाता है, कि कितने पुरुषों पर वहां पर कितनी जो है स्त्रियां निवास कर रही हैं। तो लिंगानुपात से हमें समाज में महिलाओं की स्थिति का पता चलता है कि यहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात है इस जिले में, इसका मतलब क्या है, वहां पर महिलाओं की स्थिति जो है अच्छी है, और जहां पर कम है महिलाओं की संख्या तो वहां पता लगता है कि वहां स्त्रियों की स्थिति अच्छी नहीं है। तो सर्वाधिक जो है डूंगरपुर जिले में लिंगानुपात है, नौ सौ चौरानवे महिलाएं हैं प्रति हजार पुरुषों पर, और सबसे कम जो है वह है धौलपुर जिले में है, कितना, आठ सौ छियालीस महिलाएं प्रति हजार पुरुष। तो मैप जो है वो आप लोगों ने अब तक तो बिल्कुल रट लिया होगा। तो यहाँ पर देखिए जो धौलपुर है वह कहाँ है, ये रहा जिला, यहाँ पर सबसे कम जो है लिंगानुपात है, और सर्वाधिक जो है कहाँ है, डूंगरपुर जिले में। ठीक है, तो ये सभी जो जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो है यहाँ डेटा दिए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने आपको बताया था कि जो जनगणना है वो हर दस वर्ष में होती है। साक्षरता, किसी क्षेत्र अथवा राज्य की कुल जनसंख्या में से पढ़ने और लिखने में सक्षम जनसंख्या के आधार पर साक्षरता दर ज्ञात की जाती है। यानी जो राज्य की कुल जनसंख्या है उसमें से कितने पढ़ने लिखने वाले जो जनसंख्या है वही कहलाती है कौन सी रेट, साक्षरता की दर कहलाती है। ठीक है, जनसंख्या की साक्षरता दर से किसी भी क्षेत्र की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति का पता लगाया जा सकता है। अब देखिए केरल राज्य जो है जहाँ की साक्षरता सर्वाधिक है तो वहाँ की आर्थिक स्थिति जो है वह तो अपने आप ही अच्छी होगी। ज्यादा से ज्यादा जो है वो लोग वहाँ पर रोजगार में होंगे, पढ़े लिखे होंगे, तो बिल्कुल सामाजिक स्थिति भी अच्छी होगी। तो यह सब कुछ हुआ किससे है, साक्षरता की वजह से हुआ है। वहां पर पढ़ने लिखने वालों की संख्या जो है सर्वाधिक है। यह जनगणना में एक अत्यंत महत्वपूर्ण बिंदु है। सन दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता छियासठ पॉइंट एक एक प्रतिशत है।
जिसमें से यदि जिलों की बात करें तो यहाँ पर छिहत्तर पॉइंट छह परसेंट के साथ कोटा राज्य की सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है और सबसे कम जो है चौवन पॉइंट नौ परसेंट वह जालौर जिला है। ठीक है, कोटा में सर्वाधिक और जालौर में सबसे कम साक्षरता दर है। वहीं स्त्री पुरुषों की यदि बात करें तो rajasthan में पुरुषों की साक्षरता दर उन्यासी पॉइंट एक नौ परसेंट है, जबकि महिलाओं में साक्षरता जो है वो बावन पॉइंट एक दो परसेंट है। अब ये जो है एग्जाम में ऐसे ही उठाकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, आपको ध्यान में आया होगा कि यहीं से उठाकर जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया था। तो कितनी इंपॉर्टेंट रहती हैं ये सभी बुक्स। पुरुष व महिला साक्षरता क्रमशः झुंझुनू व कोटा में सर्वाधिक है, जबकि प्रतापगढ़ और जालौर में कम है। तो यहाँ पर पुरुष साक्षर मिलेंगे कहाँ पर? झुंझुनू और कोटा में। यहाँ पुरुष और महिलाएं दोनों ही साक्षर हैं, जबकि प्रतापगढ़ और जालौर में यहाँ पर कम है। राज्य सरकार शिक्षा के सार्वजनिकरण के लिए अनेक योजनाएं लागू कर इस क्षेत्र में निरंतर प्रयास कर रही है। तो वही मैप जो है इसमें दिखाया गया है साक्षरता दर को। तो अभी हमने यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को क्लियर नहीं दिखेगा, लेकिन मेन बात यह है कि आप लोगों के जिले जो हैं वो आपको बिल्कुल याद होने चाहिए। ठीक है, जैसे ही माइंड में आया कि प्रतापगढ़ और जालौर में सबसे कम साक्षरता है पुरुष और महिलाओं की, तो आपको बिल्कुल दिमाग में आना चाहिए कि कहाँ है प्रतापगढ़, कहाँ है जालौर। ठीक है, तो सिक्स क्लास में मैंने आप लोगों को जिलों के बारे में, भौगोलिक क्षेत्रफल जो है, राजनीतिक क्षेत्रफल जो है, वह हमने बहुत अच्छे से क्लियर किया था। ग्रामीण एवं नगरीय जनसंख्या। हमारे राज्य की अधिकांश जनसंख्या गांवों में निवास करती है और राज्य की शहरी आबादी लगभग पच्चीस परसेंट है, जो छोटे बड़े शहरों में निवास करती है। rajasthan में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या कोटा जिले में है, तो सबसे ज्यादा साक्षर जो है वो कोटा जिले में ही थे और सर्वाधिक जो नगरीय जनसंख्या है वह भी कोटा जिले में है, जबकि डूंगरपुर जिले में सबसे कम जनसंख्या नगरों में निवास करती है। वर्तमान में राज्य में नगरीय जनसंख्या लगातार बढ़ रही है, तो गांवों से लोग जो है शहरों की तरफ कूच कर रहे हैं और जिस वजह से नगरीय जनसंख्या बढ़ रही है। तो ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या में सर्वाधिक जो है कौन सी जनसंख्या है? ग्रामीण जनसंख्या है rajasthan में। नेक्स्ट देखिए, अनुसूचित जनजातियां।
rajasthan में अनेक जनजातियां निवास करती हैं। अनुसूचित जनजातियां अधिकतर गांवों में, पहाड़ों, पठारों और जंगलों में निवास करती हैं। तो ज्यादातर हम देखते हैं कि डूंगरपुर और बांसवाड़ा जो क्षेत्र है यहाँ पर हमें अनुसूचित जनजातियां मिलती हैं। अधिकांश जनजातियां खेती, मजदूरी, जंगल के उत्पाद को एकत्र कर अपना जीवन व्यतीत करती हैं। वहीं पर जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य की लगभग तेरह पॉइंट पाँच परसेंट जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों की है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये एग्जाम में आ चुका है। rajasthan में जनजातीय आबादी सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा जिलों में बहुतायत में है। rajasthan के अन्य जिलों जैसे बारां, सवाई माधोपुर, करौली, टोंक, दौसा और जयपुर जिलों में भी जनजातियां प्रमुख रूप से निवास करती हैं। देखिए, स्टार्टिंग के चैप्टर मैंने बहुत ज़्यादा स्लोली पढ़ा है आप लोगों को, क्योंकि कुछ बच्चे हैं जिन्हों जिनको नहीं पता है कौन सा जिला कहाँ पर है। लेकिन अब जो है फटाफट से पढ़ लिया जाए। बारां जिला, सवाई माधोपुर, करौली, टोंक, दौसा, जयपुर, यहाँ पर जनजातियां प्रमुख रूप से निवास करती हैं। तो आपको सभी जो नाम है इनसे परिचित हैं आप, और ये जिले कहाँ पर हैं ये भी आप सब जानते हो। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बार बार ये बोलती हूँ कि बुक आप पढ़ रहे हो तो मैप जो है वो जहाँ पर भी पढ़ाई करते हो वहाँ पर आगे मैप टांगे, बहुत जरूरी है। आप लोगों को rajasthan का मैप तो आना ही चाहिए। राज्य की प्रमुख जनजातियां हैं भील, मीणा, डामोर, सांसी, गरासिया और शहरिया, जिसमें rajasthan में सर्वाधिक जनसंख्या मीणा जनजाति की है। ठीक है, कौन सी है? मीणा जनजाति जो है सर्वाधिक निवास करती है rajasthan में। मीणा जनजाति मुख्यतः जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर, करौली, अलवर, उदयपुर, कोटा, बूंदी आदि जिलों में निवास करती है। भील rajasthan की एक प्राचीन जनजाति है। तो सबसे ज्यादा जो है वो मीणा जनजाति है और सबसे जो पुरानी है, प्राचीन है, वह भील जनजाति है। और यह मुख्यतः बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, सिरोही आदि जिलों में निवास करती है। डामोर जनजाति डूंगरपुर जिले के सिमलवाड़ा क्षेत्र में मिलती है और गरासिया जनजाति मुख्यतः सिरोही जिले की आबू रोड एवं पिंडवाड़ा तहसीलों में पाई जाती है। डूंगरपुर, उदयपुर और पाली जिलों की सीमा पर गरासिया निवास करते हैं और सांसी जनजाति कहाँ पाई जाती है? भरतपुर में पाई जाती है। ये पूरा जो पैराग्राफ है एग्जाम के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2nd grade में, फर्स्ट ग्रेड में, reet में, सभी में आप लोगों के यहाँ से प्रश्न जो है वो बनेगा, हंड्रेड परसेंट बनेगा, क्योंकि यहीं पर जो है वो बच्चा जो है ध्यान नहीं देता है।
सहरिया rajasthan की एकमात्र जनजाति है जिसे भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह सूची में शामिल किया है। कौन सी है? सहरिया जनजाति। rajasthan के बारह जिले के शाहबाद व किशनगंज तहसीलों में सहरिया जनजाति सर्वाधिक है। तो ये सहरिया जनजाति जो ऐसी जनजाति है जिसको भारत सरकार ने आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया है। तो चलिए चैप्टर जो है वो आपका फोर complete होता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे इसकी शब्दावली। वनोपज का अर्थ है वन से प्राप्त उपज। जनगणना का क्या अर्थ है, जो कि हर दस वर्ष में होती है और अठारह सौ बहत्तर से जनगणना का काम जो है वो भारत में स्टार्ट हुआ था। तो जनगणना का अर्थ है जनसंख्या संबंधी सूचनाएं और आंकड़े प्राप्त करने की प्रक्रिया। अब हम करेंगे हर बार की तरह इसके अभ्यास प्रश्न। तो चलिए फटाफट से आंसर दीजिए कि आप लोगों को कितना चैप्टर जो है याद है अभी। rajasthan में न्यूनतम लिंगानुपात किस जिले में है? कोटा, धौलपुर, जोधपुर या अलवर? फटाफट से बताओ किसमें है लिंगानुपात सबसे कम। तो मैंने आपको बताया था कि सबसे कम और सबसे अधिक, ये आपको ध्यान में रखने हैं। और अभी तक तो आपके दिमाग में ये चीज जो है वो आ ही गई होगी कि धौलपुर जिला है जहां पर सबसे कम लिंगानुपात है और सर्वाधिक हमने कहाँ पढ़ा? डूंगरपुर में। rajasthan के किस भौगोलिक क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व सबसे कम पाया जाता है? जनसंख्या घनत्व का क्या अर्थ है आपको बताया था मैंने, एक क्षेत्र विशेष में रहने वाली जनसंख्या। तो कितनी जनसंख्या उस क्षेत्र में निवास कर रही है? तो सबसे कम जो है पूर्वी मैदान, मरुस्थल प्रदेश, हाड़ौती का पठार या अरावली पर्वत माला। तो सबसे ज्यादा कहाँ निवास करेंगे? सबसे ज्यादा पूर्वी मैदानी भागों में निवास करेंगे, तो यहाँ जनसंख्या घनत्व होगा अधिक। उसके बाद जो है हाड़ौती का पठार, यहाँ फिर अरावली पर्वत, और लास्ट में जो है सबसे कम जो है कहाँ पर जनसंख्या घनत्व पाई जाएगी? मरुस्थल प्रदेश में। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, rajasthan में सर्वाधिक एवं न्यूनतम साक्षरता वाले जिलों के नाम लिखिए। तो कौन सा है rajasthan में सबसे ज्यादा जो साक्षरता जो जिला है कौन सा है? तो यहाँ पर कोटा है। और सबसे जो कम है वह कौन सा जिला है? जालौर। rajasthan में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या किस जिले में पाई जाती है? तो सबसे ज्यादा जो नगरीय जनसंख्या जो हमने बिल्कुल अभी ही पढ़ा है चैप्टर समाप्त होने से पहले, तो बिल्कुल इसका आंसर जो है साक्षरता वाला ही है कि साक्षरता जो है सर्वाधिक कहाँ है? कोटा की। तो नगरीय जनसंख्या भी कहाँ की है? कोटा की है। ठीक है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या जो है कोटा जिले में पाई जाती है और सबसे कम कहाँ? डूंगरपुर में। लघु उत्तरात्मक प्रश्न, राजस्थान में जनसंख्या के प्रादेशिक वितरण को समझाइए। तो यहाँ पर ये बताना है कि जनसंख्या का वितरण जो है असमान है राजस्थान में, तो कहाँ पर कितनी जनसंख्या जो निवास कर रही है, ठीक है, तो वो बताना है। राजस्थान की जनजातियों पर टिप्पणी लिखी है। तो मैंने आपको बिल्कुल पैराग्राफ ही इंपॉर्टेंट बता दिया था कि जनजातियां जो है कहाँ कहाँ निवास करती हैं, सबसे प्राचीन कौन सी है, सर्वाधिक कौन सी जनजाति जो है निवास करती है राजस्थान में, भारत सरकार ने किस जनजाति को आदिम जनजाति समूह की श्रेणी में शामिल किया है। तो ये सभी क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो चलिए चैप्टर होता है बिल्कुल अभ्यास प्रश्नों के साथ complete. नेक्स्ट वीडियो हम नेक्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे जो कि उद्योग से संबंधित होगा। तो हर चैप्टर इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए और किसी भी को किसी भी चैप्टर को इग्नोर नहीं करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.